Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर एट, ठीक है। गणित सब्जेक्ट की है बेटा, सेवन्थ क्लास की है, बीस October की है, ओके। जिसमें आज हम करेंगे अपने त्रिभुज और उसके गुण के बारे में जानेंगे। मैं कौन हूँ, तो त्रिभुज बोल रहा है मैं कौन हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। मंगलवार की वर्कशीट है आज आपकी, मैथ की आई है और हिंदी की आई है, ठीक है। इससे पहले हमने कुछ एंगल्स के बारे में पढ़ा था। मैं होता हूँ प्राय झोपड़ी की छत, छत में पुलों का सहारा देता हुआ, माँ के सैंडविच में, मिस मिस्र के या मिस्र के पिरामिड में, ठीक है। ये मिस्र के पिरामिड हैं, या फिर सैंडविच में, या फिर तुम इस तरीके के ब्रिज देखोगे, कोई पुल या झोपड़ी की छत देखोगे, उन सब में ये पाया जाता है त्रिभुज, ठीक है। और जो ये होते हैं बेटा, देखो इसमें ये कॉर्नर बने हुए हैं, ये क्या है, क्राउन, ठीक है, राजा का क्राउन है जिसमें होता है मुकुट में। फिर तीन आर असंरेखीय बिंदुओं जो एक ही रेखा पर ना हो, ए बी सी को कागज पर बनाएँ और उन्हें जोड़ें, आपको कौन सी आकृति मिलेगी, ठीक है। तो क्या बोला बेटा कि आपको कोई तीन बिंदु लेने हैं जो कि एक सीधी रेखा पर ना हो। मान लो एक बिंदु यहाँ ले लिया, एक यहाँ ले लिया और एक यहाँ, तो इस तरीके से नहीं लेना है आपको, तीन बिंदु इस तरीके से लेने हैं। एक यहाँ हो गया, एक बिंदु एक रेखा पर ना हो, मान लो हमने ये तीन ले लिए, तो अब इसकी रेखा अलग है बेटा, देखो ये अलग रेखा से जा रहा है, ये अलग रेखा से जा रहा है और ये अलग रेखा से जा रहा है। अब तुम इन तीन बिंदुओं को जोड़ोगे आपस में तो बेटा आपको क्या मिलेगा, एक त्रिभुज मिलेगा। जो आकृति मिलती है इसको बोलते हैं त्रिभुज, ठीक है। इन तीन बिंदुओं को मिलाने से जो बनती है, आप बनाकर देखना कागज पर, तो आपको ऐसे ही कोई भी आकृति मिलेगी। ये तीन रेखा खंडों से बनी आकृति है। भुजाएं इसकी कौन कौन सी हो जाएंगी बेटा, हमने इसको नाम दे दी ए बी और सी, ठीक है। अब इन भुजाओं में बेटा ये बोला गया कि जो इनके रेखाखंड है, हमने क्या कहा था, रेखाखंड क्या होते हैं, जो क्या होते हैं जिनके अंत बिंदु होते हैं। तो हमने ये तीन बिंदु ही लिए थे, तो अंत बिंदु है इनके, तो ए बी, बी सी और सी ए, इसकी तीन भुजाएं हो गई, ठीक है। ये ए बी, ये बी सी और ये ए सी, ये तीन भुजाएं हो गई और तीन इसके शीर्ष हो गए, ठीक है। ए बी और सी, ये तीन शीर्ष हो गए। अब कौन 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 से होंगे बेटा, एंगल ए, ठीक है, देखो कौन सा होगा, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, ठीक है। या तो इसको एंगल ए से बोलो या फिर बी ए और सी, इस तरीके से लिख दो। ऐसे ही एंगल ये वाला हो जाएगा B A C, A B C, और इसी तरीके से एंगल सी हो जाएगा, जो कि कैसे बोल सकते हैं हम, मतलब ये वाला बीच में आना चाहिए, चाहे तुम बी सी ए बोलो या फिर ए सी बी बोलो, एक ही बात है, ठीक है। बस ये बीच में आना चाहिए, तो ये कौन है। ऐसे ही इस वाले को कैसे बोल सकते हो, बी ए सी या फिर सी ए बी, यानी कि ए बीच में है हमेशा। तो ये तीन कोण हो गए एक त्रिभुज के अंदर। ये चीज़ें होती है, तीन भुजाएं होती है, तीन शीर्ष होते हैं और तीन ही कोण होते हैं, ओके।
अब बेटा माध्यिका होती है एक, तो माध्यिका क्या होती है? एक ऐसा रेखाखंड जो शीर्ष व उसके सम्मुख भुजा के मध्य को जोड़ता है, ठीक है। तो माध्यिका एक ऐसा रेखाखंड होता है जो शीर्ष और उसके सम्मुख भुजा के मध्य बिंदुओं को जोड़ता है, ठीक है। अब मध्य बिंदुओं को जोड़ने का मतलब क्या हो गया? A B E C F त्रिभुज ए बी सी की माध्यिकाएं हैं, ठीक है। तो ए बी सी त्रिभुज ये था बेटा। अब इसकी माध्यिकाएं कैसे होंगी बेटा? देखो ए बी सी ये सेम त्रिभुज यहाँ पर बना दिए तीन बार, ठीक है। अब इसमें जो ये वाली खींची है line A D, A D क्या होगी बेटा, किसकी माध्यिका है? बी सी की, ठीक है। मतलब इस भुजा को ये दो भागों में डिवाइड करती है, तो इसलिए इसकी माध्यिका हो गई। अब यहाँ पर जो बी ई है वो किसकी माध्यिका है? ए सी की, यानी कि इस वाली भुजा को क्या कर रही है, दो भागों में डिवाइड कर रही है। ऐसे ही बेटा क्या है ये वाली, ठीक है, सी एफ, सी एफ किसको डिवाइड कर रही है? ए बी भुजा को दो भागों में डिवाइड कर रही है, एक इसमें और एक इसमें, ठीक है। तो जो दो भागों में डिवाइड कर दे इक्वल भागों में, बराबर भागों में, तो वो कहलाती है माध्यिका, ठीक है। अब बेटा शीर्षलंब क्या होता है? शीर्षलंब होता है त्रिभुज के एक शीर्ष से उसके सम्मुख भुजा पर खींचा गया लंब रेखाखंड, ठीक है। तो त्रिभुज के एक शीर्ष से, मान लो ये त्रिभुज का एक शीर्ष है, ठीक है, तो इससे एक मतलब खींचा गया सम्मुख एक लंब, लंब क्या होता है जो बिल्कुल सीधा है नब्बे डिग्री पर, ठीक है, जो नब्बे डिग्री पर पड़ता है किसी भी उसके सामने वाली भुजा पर, ठीक है। इस वाले पॉइंट देखो ये एक बिंदु है, इसका शीर्ष है, इसके शीर्ष के सामने कौन सी भुजा है, ये वाली, इस पर जो ये लंब गिरेगा वो नब्बे डिग्री का होगा, ठीक है। इसको बोलते हैं शीर्ष लंब, मतलब सिर के ऊपर से इसके गिरा हुआ लंब, ठीक है। शीर्ष लंब जैसे दीवार होती है तो दीवार के कोनों में ये जो होती है बिल्कुल सीधी नाइन्टी डिग्री की होती है, इसको लंब बोलते हैं। अब ये शीर्ष लंब क्यों बोला, क्योंकि इसके एक शीर्ष से गिरा हुआ लंब है, ठीक है। अब सोचे क्या किसी भी शीर्ष से शीर्ष लंब बनाया जा सकता है? तो हाँ बेटा, किसी भी शीर्ष से शीर्ष लंब बनाया जा सकता है। अब बेटा देखो माध्यिका और शीर्ष लंब में क्या अंतर है। अब तुम सोचोगे ये माध्यिका भी बोला था मैम ने और शीर्ष लंब भी इसी को बोल दिया, तो क्यों बोला बेटा? ये आकृति पर डिपेंड करता है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण किसी एक भुजा को एक ही प्रकार से बढ़ाने पर बढ़ता है, ठीक है। अच्छा देखो इसका अंतर आपको नहीं बताया है तो मैं आपको बताती हूँ शीर्ष लंब और माध्यिका में क्या अंतर होता है, ठीक है। तो ये अंतर होता है बेटा, ये बिल्कुल सीधा होता है, इसके बीच में 90 डिग्री का कोण होता है। लेकिन मान लो अगर ये त्रिभुज इस तरीके से होता, ठीक है, ये त्रिभुज इस तरीके से होता तो इसका लंब, शीर्ष लंब क्या होता, ये होता। लेकिन इसकी माध्यिका ये थोड़ी होगी। देखो देखने में ये कितनी बड़ी भुजा और ये कितनी, तो दो भागों में बराबर में नहीं डांट बांटा, सिर्फ ये क्या है, शीर्ष लंब है। अब इसकी माध्यिका यहाँ कहीं होगी, ठीक है, ये इसकी माध्यिका होगी जो इसको दो भागों में बराबर भागों में बांटेगी। तो शीर्ष लंब और माध्यिका में सिर्फ ये अंतर होता है कि शीर्ष लंब तो 90 डिग्री पर लंब होता है, एक शीर्ष से उसके सामने वाली भुजा पर लंब होता है, ठीक है।
और जो क्या नाम है, सम्मुख माने होता है सामने वाली भुजा, और जो माध्यिका होती है वो सामने वाली भुजा को दो भागों में बांटती है, वो जरूरी नहीं है कि 90 डिग्री पर हो। अब ये 90 डिग्री पर नहीं है बेटा, ठीक है, बस इस वाले केस में थी क्योंकि इसकी सारी भुजाएं बराबर थी, इस वजह से ये एक जैसी हो गई थी, तो ये अंतर होता है इनमें, ठीक है। तो किसी त्रिभुज की शीर्षलंब और माध्यिका किसी एक त्रिभुज की एक जैसी भी हो सकती है त्रिभुज की, और किसी एक त्रिभुज की अलग-अलग भी हो सकती है, जैसे मैंने अब आपको बना के दिखाई, ठीक है, वो उनकी आकृति पर डिपेंड करता है। अब नेक्स्ट बेटा देखो यहाँ पर क्या बोला है कि किसी भुजा का बाह्य कोण किसी एक भुजा को एक ही ओर बढ़ाने पर बनता है। तो बेटा देखो किसी एक भुजा का बाह्य कोण मतलब कि ये त्रिभुज है, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब बोला है किसी एक भुजा का बाह्य कोण, ठीक है, एक और बढ़ाने पर मिलता है किसी त्रिभुज, ये त्रिभुज हो गया, इस त्रिभुज का एक बाह्य कोण चाहिए, तो ये बाह्य कोण है क्योंकि ये त्रिभुज के बाहर बन रहा है, तो हमने एक भुजा बढ़ाई है इस त्रिभुज की, ये भुजा हमने बाहर की तरफ बढ़ा दी तो हमें इसका एक बाह्य कोण मिल गया। ऐसे ही अगर हम इस वाली भुजा को इधर बढ़ा दें तो हमें यहाँ से बाह्य कोण मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर बेटा हम क्या करें, इस भुजा को ऐसे बढ़ा दे तो हमें यहाँ पर एक और मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमें बाह्य कोण प्राप्त हो जाते हैं किसी भी भुजा के, ठीक है। और चाहो तो आप इस भुजा को इस साइड से भी बढ़ा सकते हो तो इस साइड से बाह्य कोण मिल जाएगा। और आपने जो ये बढ़ाई थी बेटा इस साइड से भी बढ़ा सकते हो तो आपको क्या होगा, यहाँ से ये मिल जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है कि एक त्रिभुज है, अगर हम उसकी एक भुजा को बढ़ा दें, ठीक है, मान लो ये भुजा बढ़ाई तो ये बाह्य कोण मिला, ये भुजा बढ़ाई तो ये बाह्य कोण मिल गया, ये भुजा ऐसे बढ़ाई तो यहाँ से मिल गया, और अगर हम इस भुजा को ऐसे बढ़ा देंगे तो यहाँ से बाह्य कोण मिल जाएगा, ठीक है। या फिर ऊपर से बढ़ाओगे तो ये कोण मिल जाएगा, या इस वाली भुजा को बढ़ाओगे तो इधर का कोण मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बाह्य कोण होते हैं, किसी भी त्रिभुज की एक भुजा को बाहर की तरफ बढ़ाने से हमें बाह्य कोण मिल जाता है। अब एक त्रिभुज पी क्यू आर बनाओ, एक भुजा क्यू आर और को एस तक बढ़ाओ, हमने अभी बढ़ा के देख लिया बेटा, ठीक है। शीर्ष आर पर बना कोण पी आर एस बाह्य कोण कहलाता है। तो इन्होंने क्या बोला, चलो हम एक त्रिभुज बना लेते हैं P Q R, P Q R. अब इन्होंने बोला क्यू आर को एस तक बढ़ाओ, क्यू आर ये है तो इसको हमने एस तक बढ़ा दिया, मान लो ये एस है, ठीक है। अब जो ये कोण बनेगा तो इस कोण को क्या बोला है, आर पर, आर के शीर्ष पर जो कोण बना है बेटा ये पी आर एस है, यानी कि पी पी देखो पी आर एस, तो ये जो कोण बना है ये क्या है, बाह्य कोण कहलाता है। बाह्य कोण पी आर एस का आसन कोण बताओ। अब बेटा ये कोण किसके बराबर होगा, तो अब काट कर यह अक्ष लेकर पी क्यू के संलग्न को आर तक बढ़ा, को आर को ढका, ठीक है। अब देखो यहाँ क्या बोल रहे हैं, अब काट कर या अक्ष, ठीक है, लेकर आर और क्यू को संलग्न कर आर को ढका, ठीक है। क्या बोला बेटा इन्होंने कि इसको उठा लो तुम, ठीक है, यहाँ से वन मिनट दिख नहीं रहा नीचे पी क्या हुआ है, ठीक है, लेकर पी और क्यू को संलग्न कर, बेटा इसका मतलब आप ये समझो क्या कहना चाह रहा है, ये ये बोलना चाह रहा है कि ये त्रिभुज है और यहाँ से ये भुजा हमने बढ़ा दी, ये बाह्य कोण बन गया। तो जो ये बाह्य कोण होगा बेटा ये किसके बराबर होगा, इन दोनों जो इसके आंतरिक ये जो दो कोण है ना, इन दोनों के कोण के बराबर होगा। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। इन दोनों के कोण के बराबर क्यों होगा बेटा ये, आप इस आकृति को जब इधर ऐसे एडजस्ट करने की कोशिश करोगे तो इन दोनों के सम जो होगा ना वो इसके बराबर आएगा। ओके, बस ये यही कहना चाह रहा है यहाँ से। आप इतना समझ लो कि ये जो सम्मुख अंतःकोण होता है, ठीक है, ये सम्मुख अंतःकोणों के योग के बराबर होता है ये कोण, इसके सम्मुख अंतःकोण, इसके सामने कौन से कोण है बेटा, ये रहे। ठीक है, तो इन कोणों के योग के बराबर होता है ये। ओके, अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं बेटा। देखो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया है कि अब प्रयास कीजिए। अब यहाँ पर देखो हमने ये बोला था, एक मिनट और बता देती हूँ मैथमेटिकली, हमने ये बोल दिया था, ये क्या था, आर था, ये एस था, ये पी था और ये क्यू था। अब यहाँ पर देखो मेजर कैसे लिखेंगे, हमने कहा ये कोण इन दोनों के बराबर होगा, इसका मतलब किसके बराबर हो गया, पी आर एस, ये वाला कोण है, ये किसके बराबर हो गया बेटा, ये हमारा बराबर हो गया एंगल पी। ठीक है, यहाँ पर लिखा है एम का मतलब है measure, measure of angle P, यानी कि पी का माप, पी प्लस में क्यू, इन दोनों के योग के बराबर ये है। ठीक है, तो आप इस तरीके से यूज करते हो इसको। अब यहाँ पर देखो ये दिया है पी क्यू आर को में भुजा क्यू आर का मध्य बिंदु डी है। ये पी क्यू आर देखो पहले त्रिभुज का है, पी क्यू आर ये त्रिभुज है, इसमें क्यू आर कहाँ पर है, तो पी क्यू आर, तो क्यू आर जो है, क्यू आर का मध्य बिंदु कौन सा है बेटा, डी है, ये इसका मध्य बिंदु है डी क्यू आर का। तो पी एम क्या है, तो अब आपको बताना पी एम क्या है। तो पी एम बेटा ये क्या है, इसका नब्बे डिग्री पर है देखो, तो ये शीर्ष लंब है, यहाँ पर आप लिखोगे शीर्ष लंब, ओके, शीर्ष लंब। अब बेटा पी डी क्या है, पी डी देखो क्या है, पी डी, ये क्या है इसकी माध्यिका, ठीक है, तो ये लिख दोगे माध्यिका, ओके, ऐसे पी डी इसकी माध्यिका है। क्या क्यू एम और एम आर, ठीक है, क्या क्यू एम बराबर है एम आर के, क्यू एम कहाँ पर है, ये रहा, एम आर कहाँ पर है, ये रहा, तो क्या ये दोनों बराबर हैं, तो नहीं, ये दोनों बराबर नहीं है। अब angle P M R, angle P M R कहाँ पर है बेटा, पी एम आर, यानी कि ये वाला एंगल, ये एंगल कितने का होगा, देखो पी एम आर, तो इनके द्वारा जो एंगल बना तो वो ये एंगल बना, तो ये बेटा 90 डिग्री का हमने अभी बात की, जब ऐसे दिखाते हैं ना इस तरीके से, इस तरीके से करके कोई एंगल बना के दिखाया जाता है तो इसका मतलब होता है ये 90 डिग्री का है, लंब है ये एक दूसरे के ऊपर, तो यहाँ 90 डिग्री लिख दोगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि एंगल क्यू आर की सम्मुख भुजा का नाम बताओ। Angle Q P R, Q P R की सम्मुख भुजा का नाम क्या है बेटा, देखो एंगल क्यू पी आर कहाँ है, क्यू पी और आर. तो क्यू पी आर ये एंगल है, इसके सम्मुख भुजा कौन सी है बेटा? इसके सम्मुख है ये वाली, तो ये क्या है? क्यू आर। तो आप क्या लिख दोगे? क्यू आर, ठीक है, सम्मुख भुजा। अब थर्ड क्वेश्चन है बेटा, निम्न आकृति में अज्ञात कोण, निम्न आकृति में अज्ञात कोण जेड का मान ज्ञात कीजिए। तो कैसे ज्ञात करोगे बेटा? देखो आपको क्या दिया, थोड़ा सा ब्लर दिखाई दे तो बेटा इसको एडजस्ट कर लेना। तो यहाँ पर देखो क्या दिखाया गया है, आपको सबसे पहले लिखना है कि दिया क्या है, ठीक है, आपको सबसे पहले लिखना है कि दिया क्या गया है। तो क्या दिया गया है बेटा, हमें मेजर ऑफ एंगल ए दिया है, ये डायग्राम हमें बना कर दिया गया है ना, इसमें ये एंगल जो दिया है बाहर का ये 115 दिया है, ठीक है, और ये अंदर का जो एंगल दिया है ये 50 का। तो आप लिख लोगे मेजर ऑफ एंगल ए 50 डिग्री, ये 500 नहीं है 50 डिग्री है। मेजर ऑफ एंगल सी यानी कि ये बाह्य कोण 115 का है। अब तुम्हें ज्ञात क्या करना है, तो ये आप हिंदी वाले ये लिखोगे ज्ञात करना है, ठीक है, और ऊपर लिखोगे दिया है। तो ज्ञात क्या करना है, एंगल जेड, ठीक है। अब ज्ञात क्या किया बेटा, अब देखो अब ज्ञात क्या किया आपने, आप यहाँ से लिखोगे ज्ञात किया, एंग, मेजर ऑफ एंगल ए और एंगल जेड किसके बराबर होगा, मेजर ऑफ एंगल सी, ठीक है, यही तो दिया गया है। ये सी है, ये कौन सा एंगल है बेटा, ये ए है, ये बी है, तो ये मेजर ऑफ एंगल जेड, ये जेड है, ठीक है। अब इसका योग और इस एंगल ए का योग किसके बराबर होगा, इसके बराबर होगा, तो हमने ये लिख लिया, क्यों, क्योंकि सम्मुख अंतःकोणों का योग है, ठीक है। तो अब यहाँ पर इसका तो हमें आंसर दिया है, एंगल ए 50 दे रखा है और ये जेड हमें निकालना है, इसको एज it is लिख लो। मेजर ऑफ एंगल सी 115 दे रखा है, इन दोनों को अब इसको 50 को इधर लिया हो तो ये घट जाएगा इसमें से, ठीक है, इसमें से घट जाएगा तो बेटा हमारा पैंसठ डिग्री आ जाएगा। तो ये आपका क्या आ गया, पैंसठ डिग्री आंसर आ गया। समझ में आ गया ये कैसे आया, क्योंकि ये दोनों क्या होते हैं, इन दोनों का योग होता है ये वाला। अब हमें ये दिया है और एक ये दिया है, तो इसमें से ये घटा देंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। ये निकाल लिया हमने, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपको, निम्न आकृति में अज्ञात बाह्य कोण एक्स का मान ज्ञात कीजिए। अब ये निकालना है तो फिर भी ये क्या है बेटा, इन दोनों के योग के बराबर होगा, तो 50 और 70 को जमा कर दो, क्या आएगा, आंसर आ जाएगा 120। लिखोगे कैसे लेकिन बेटा, लिखना आपको ऐसे, सबसे पहले लिखोगे दिया है, जो जो एंगल आपको दे रखे हैं उनको लिख दोगे कि मेजर ऑफ एंगल ए, यानी ये क्या लिखा है, मेजर ऑफ एंगल ए कितना दिया है बेटा, 50 degree. Measure of angle B, ठीक है, ये वाला कितना है, 70 डिग्री, ये दिया है। ज्ञात क्या करना है, एंगल एक्स, ये ज्ञात करना है। अब ज्ञात किया, ठीक है, ज्ञात क्या किया, इन दोनों को कैसे लिखोगे, measure of angle A plus measure of angle B किसके बराबर होगा, मे एंगल एक्स के बराबर होगा। अब देखो यहाँ पर मेजर क्यों नहीं लगाया, क्योंकि यहाँ पर इसी को ही एक्स माना गया है, ठीक है। मेजर हम कब लगाते हैं, हमने बी को बोल, बोला था। देखो यहाँ पर ए और बी पॉइंट लेते हैं, अगर हम यहाँ पे इसको कैसे लिख सकते हैं, मेजर ऑफ एंगल सी, ठीक है, जो कि किसके बराबर है, एंगल एक्स की, जो हमें फाइंड आउट करना है। तो इस तरीके से लिख दिया। अब ए की वैल्यू पुट करो, बी की वैल्यू पुट करो, तो ये आंसर आ जाएगा, जो कि हमारा क्या आया है बेटा, 120 डिग्री आया है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको लिख लेना, मैंने लिखने का तरीका बताया है। अब आपसे नेक्स्ट पूछा गया बेटा कि अपने दैनिक जीवन में दिखने वाली पांच त्रिभुजाकार वस्तुओं के नाम बताओ। तो बेटा देखो, पांच में से तो आपको स्टार्टिंग में बताई गई थी झोपड़ी की छत, ठीक है, पुल, और ये क्या है, सैंडविच, ठीक है, ये सैंडविच थी बेटा, और ये क्या था, राजा का क्राउन, और ये क्या थी, पिरामिड, ठीक है, मिस्र का पिरामिड। तो ये पांच है। ओके, तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही, और आपको अगर पसंद आई तो इसको लाइक शेयर जरूर करना। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.